हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके? मेरा नाम है प्रमोद। तो दोस्तों अगर आप Vivo V25 Pro के यूजर हैं ना तो आपके लिए बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि यहाँ पे वीवो ने आपके Vivo V25 Pro में Android 14 update का पहला बैच, बीटा अपडेट की बात कर रहा हूँ दोस्तों, वो रिलीज कर दिया है। तो आप भी अगर यूज करते हैं Vivo V25 Pro, फटाफट एक बार सिस्टम अपडेट में जाइए, वहाँ पे आपको ट्रायल वर्जन में चेक करना होगा, क्योंकि ये जो अपडेट है फिलहाल ट्रायल वर्जन में अवेलेबल है, वहां से जाके चेकआउट करिए। वो तो आप दोस्तों लकी रहे तो आपके फोन में Android 14 update आ चुका होगा, वहां से जाके डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों आज इस video में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं कि आपके Vivo V25 Pro में जो Android 14 का अपडेट दिया गया है ना, उसकी साइज क्या है, वर्जन क्या है और क्या कुछ इस अपडेट में देखने को मिला है। तो बने रहिएगा दोस्तों video के अंत तक। video अच्छी लगे तो यार लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों video में आगे बढ़ने से पहले ये फिरोज भाई हैं, इन्होंने इन्फॉर्मेशन शेयर किया है। बात करें दोस्तों Vivo V25 Pro के वर्जन की, तो आप देख सकते हैं ये है Vivo V25 Pro, already Android 14 में अपडेट हो चुका है। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं Android 14 लिखा हुआ आ रहा है। और बात करें दोस्तों इसके साइज और वर्जन की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके Vivo V25 Pro में जो Android 14 update जारी किया गया है ना, उसका जो वर्जन है वो मैं दिखाऊं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 14.2 11.0। और साइज की बात करें दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं 5.84 जीबी के आसपास की साइज है, काफी बड़ी साइज है। और क्या कुछ इस अपडेट में देखने को मिला है, तो ऑलरेडी मैं इस पे दो डिटेल video बना चुका हूं Android 14 की। हालांकि आप कहेंगे तो इसका भी एक डिटेल video बनाऊंगा, लेकिन फिलहाल अगर आपको फोन में Android 14 आया है ना तो एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, मेरे video लिस्ट में आपको सारे डिटेल मिल जाएंगे। और यहाँ पे दोस्तों रिकमेंडेड में मेंशन किया गया है कि आपके Vivo V25 Pro को Android 14 में अपडेट किया जा रहा है, जो कि जो कि फन टच OS 14 पे बेस्ड है। और बात करें दोस्तों Android 14 के हाईलाइट फीचर की, तो दो फीचर आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा कि कहां कहां पे चेंजेस आपके Vivo V20 Pro में देखने को मिलेंगे। सबसे पहले तो दोस्तों आपके फोन का जो कंट्रोल पैनल है वो चेंज हो चुका है फाइनली वीवो की ओर से। आप देख सकते हैं इस तरह का कंट्रोल पैनल देखने को मिलेगा, जो कि बहुत बड़ा चेंजेस है Android 14 का। और बात करें दोस्तों दूसरे मेजर चेंजेस की, तो अब आप अपने फोन के लॉक स्क्रीन को अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप लॉक स्क्रीन वॉलपेपर में जाते हैं ना, तो अब यहाँ पे देख सकते हैं लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन का ऑप्शन मिल जाता है, जिसको आप अपने अकॉर्डिंग इसके कलर को, इसके फंट को, इसके पोजीशन को, सब कुछ आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। ये दो कमाल के फीचर है। पहले के फोन में Android 14 का अपडेट आया तो पहले इन दोनों फीचर को ट्राई जरूर करिएगा दोस्तों। तो दोस्तों आज की video में बस इतना ही। video अच्छी लगी तो लाइक करिए। धन्यवाद।